नाजिरेन उतल्बा मैं प्रोफिसर मुहम्मद मसूद हुसेन गेस्ट फैकल्टी निजामत फासिलाती तालीम मौलाना आजाद नेशनल उर्दु उनिवेस्टी की इस तालीमी प्रोग्राम में आपका खेर मखदम करता हूँ आज की इस नशिस्ट में जो हम बीए बीएसी सालेवल तल्बा के लिए तयार किया है पेपर माहुलियाती मुटाले से मुटालख है और जिस उन्वान पर हम बात करेंगे उसका मौजू है अक्ट्यूपेशनल डिसिजस या पेशा वरा नाम रास करेंगे दो कि लिए एक लिए रिए प्रवबेशनल पर भाब ड्रास अर्वबेशनल प्रास इस मवजू पे हम जानने की कोशिश करेंगे के पेशावराना अमरास क्या होते हैं और इस से मुतालख मुख्तलिफ अमरास पर हम बातचीत करेंगे साथ ही ये हिस्ट्री आफ अक्यूपेशनल डिसीज़स क्या है जहर किसे कहते हैं इन बातों पर भी हम तफसिली रोशनी जालेंगे तो आइए सबसे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं के पेशावराना अमरास क्या है पेशावराना अमरास या अक्यूपेशनल डिसीज़स से मुराद ऐसे अमरास है जो किसी फर्द को किसी खास प्रोफेशन से वाबिस्तेगी के नतीजे में ये इसका शिकार हो जाता है जैसे asbestosis, asbestosis की कंपनी में काम करने वाले या asbestosis plants से डील करने वाले, पुराने रूफ से काम करने वाले लोग asbestosis का शिकार हो जाते हैं इसी द्रह से ऐसे किसाण जो अपने fields में, खेतों में जरासिम कश अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं ये लोग pesticide toxicity का शिकार हो जाते हैं तो जब हम कहते हैं कि पेशावारा अमराज क्या है इसे हमारी मुराद वो अमराज है जो किसी फर्द को किसी खास पेशे से वाबस्तगी के नतीजे में एक long run में मुजिर असराद से मतासिर होकर इसको लाहाख होते हैं तो इससे पहले कि हम ये जाने कि पेशावारा अमराज कौन कौन से हैं हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जहर क्या होता है जहर से मुराद पारसल्सिस को मैं इस मौजू पर कोट करूँगा It is only the dose which differentiate a poison with that of a drug परसल्सिस की रूँ से किसी शेकी कौइंटिटी है जो उस चीज को जहर बनाती है मुक्तलिफ सांप जो पाइजनस स्नेक्स हैं जैसा के वाइपर है या कोबरा है इन सांपों के पाइजनस को भी बहुत ही खलील मिगदार में बजाहर तो ये पाइजन है लेकिन इसको बहुत ही खलील मिगदार में इस्तेमाल करके इसी से अंटिवेनिंस पैदा किये जाते हैं या अंटिवेनिंस को बनाया जाता है अंटी विनिन्स वो दवाएं है जो साब के काटने के नतीजे में ऐसे अफराद को इस्तिमाल कराय जाते हैं जो खुद जहर से तयार किये जाते हैं तो इसका मतलब यह है कि यहां जहर की बहुत ही खलील मिगदार को इस्तेमाल करकर इसको दवा में तबदील कर दिया गया है। इसी तरह से अगर कोई शखस नमक का बहुत ज्यादा इसमाल करता है या ऐसा शखस जो डियाबिटिस का मरीज है और शकर का बहुत ज्यादा इसमाल करता है तो उस सुरत में ये शकर या ये नमक इसके लिए वाइट पैजन्स बन जाते हैं किसी शेय का जहर होना इस बात पे मुनहसिर होता है कि उसकी कितनी कौांटिटी को इस्तेमाल किया गया है यही चीज आगे चल कर दवा भी बन सकती है तो जहर और दवा का बुनियादी फर्ख उसकी मिगदार या उसकी खुवत पर है निसाब से मुतालख कुछ पेशवरानामरास की हम बातचीत करेंगे जैसे के लेट पॉईजनिंग ऐसे लोग जो सीसे से वाबिस्ता हैं अपने काम में तो इन लोगों को प्लमबिजम या इंसेफलोपती का शिकार होना पड़ता है लेट पॉईजनिंग दर असल ऐसे लोगों में कामन होती है जो डाइस से डील करते हैं, कलर से डील करते हैं या ऐसे लोग जो पिट्रोल स्निफर्स हैं या फिर ये लोग जिनके दुकाने किसी ट्राफिक जंक्शन्स पर होते हैं तो इन लोगों को लेट पॉईजनिंग का शिकार होना पड़ता है लेट बहसे टेक पॉईजन के हम इसको हिम्योपायाटिक पॉईजन में देखते हैं और हिम्योपायाटिक पॉईजन से मुराद आईसे पॉईजन्स है जो हमारे बलड फार्मिंग सिस्टम को मतासिर करते हैं तो लेट ऐज एज़ पॉईजन इन अफराद में जो बैटरी से डील करते हैं या जो प्लम्बिक काम से डील करते हैं या पिट्रोली स्निफर्स हैं इनके खून में दाखिल होकर वहाँ पर मौझूद दो खामिरों को मतासिर करता है एक तो है डेल्टा आमाइनो लिविलिनिक आसिड डी हैड़ेटेज और दूसरा एक खामिरा है जो हीम सिंटेज इन दोनों को मतासिर करने के नतीजे में लेट पाइजनिंग का शिकार हो जाते हैं जिसकी वज़े से बयो सिंटिसिस अफ हीम में कमी वाकि हो जाती है और नतीजे तन इस तरह के अफराद अनीमिया का शिकार होते हैं तो अनीमिया एक outcome है ऐसे अफराद के लिए जो लेट से वाबिस्ता हैं तो यहां पर ये खाबल गवर बात है कि लेट के environment में काम करने के नतीजे में ये अफराद लेट poisoning का शिकार हो जाते हैं और अनीमिया से मतासर होते हैं लेट poisoning को दूर करने के लिए दूद का शदीद इस्तेमाल मुफीद होता है चूँके लेट अपने metabolism में कैलशियम को फालो करता है और कैलशियम की एक कसीर मिगदार दूद में मौजूद होती है इस वज़े से दूद का इस्तेमाल करा जाता है occupational toxicology की बुनियाद सबसे पहले perceival part नामी science दाने की जिसने देखा जो चिमनी साफ करते हैं इन लोगों में scrotum का cancer पहा आ गया तो ये पहली दरियाफ थी जिसमें पता चला किसी खास पेशे से वाबिस्तगी के नतीजे में अमरास पैदा होते हैं रमजानी नामी एक science दान इस माइदान में काफी काम किया है जिसको हम father of occupational diseases कहते हैं आईए अब हम दूसरी पेशावरा नमर्स की बारे में बात करते हैं ऐसे अफराद जो field से वाबिस्ता हैं ऐसे किसान जो अपने खेतों में छिड़काओ के लिए जरासिम कश अदवियात का इस्तेमाल करते हैं तो बुनियादी तोर पर इन अफराद को जरूरी होता है कि prevention के लिए या हिफाज़त के लिए अपने हाथों में गलाउस पहने नोज मास्क लगाएं मालूमात की कमी और चीजों की कम फराहमी के नतीजे में यो लोग बगएर किसी तहफूस के इन दवाओं का इस्तेमाल करते हैं ये जरासिम कश अदवियात जिसको छिड़काओ किया जाता है खेतों में ये इनतहाई मुजिर होते हैं बन्यादी तोर पर ये या तो आरगनो क्लॉरींज होते हैं जैसे के डी डी टी बी हेच सी हिप्ताकلूर या फिर आरगनो फासफेड्स होते हैं जैसे के सूमिथियों, मेलаздियों, पराथियों ये जरासीमकश अदवियाद दोराने इस्तेमाल केसानों के जिस्म के अंदर दाखिल हो जाते हैं और ये अपराद मुतासर होते हैं चूँके Argonoclorines और Argonophosphates ये CNSPISONS है Center Nervous System को मुतासर करते हैं इसलिए जैसे Parathiaan या Melathiaan है ये Parasympathetic Disfunction का शिकार बनाता है जिसके नतीजे में किसान दोरों के शिकार हो जाते हैं, सीजर्स का शिकार हो जाते हैं, इन में पैरलाइसिस भी मुम्किन है, मजल वीकनिस होता है, और कभी-कभी कुवा में सिलिप होने का भी खच्चा होता है, और इस तरह से इन मतासर आफराद की मौद भी वाकि हो सकती है दूसरी तरह के जो जरासिम कष्व अद्वियात जिनका अमूमन इस्तिमाल किया जाता है वो आरगनोफासफेंट्स है आरगनोफासफेंड्स में मेलट्यान, सुमिध्यान, पैराथियान इस तरह के केमिकल्स शामिल है और ये केमिकल्स पॉली नियूरोपती, डिलेड नियूरोपती, इंटरमीडियेट सिंड्रोम में मुप्तिला कर सकते हैं साथ ही साथ इन अफराद में एक्साइटेशन और सप्रेशन का शिकार बनाते हैं आईए अब हम एक दूसरी बड़ी पेशावराना अमरास की खिस्ब पर बात करते हैं जिसको हम नीमो कोनियासिस कहते हैं नीमो कोनियासिस दरसल नीमो और कीनोस का मुरकब है नीमो के माने हवा के हैं और कीनोस के माने डस्ट के हैं नीमो कोनियसिस दरसल एक मजमूआ है जिसमें लंग को मतासिर करने वाले कई अमराज को शामिल किया गया है जिसकी वज़े से फेपड़ों की कारकरदगी मतासिर हो जाती है पेशे के बुनियाद पर इस्तेमाई अमरास को इन्फरादी अमरास के नाम दिये गए हैं ऐसे लोग जो पत्थर या इस तरह के दूसरे कामकाज में लगे होते हैं वो सिलिकोसिस में मुपतला होते हैं गरनाइट में काम करने वाले या पत्थर फोड़ने वाले पत्थर तोड़ने वाले ये सिलिकोसिस में मुपतला हوتे हैं इसकी तफसील हम आगे बात करेंगे वजीद दूसरे जो निमोकोनियासिस के अमरास है इसमें अस्बस्टासिस एक दूसरा मर्ज है ऐसे अफराद जो अजबस्तस की फैक्टरी में या मिल्स में काम करते हैं वो इस से मुतासर होते हैं गन्य को इस धूल से मुतासर होने वाले आफराद बेगाउसोसिस से मुतासर होते हैं अब हम इन पर तफसीली रोशनी डालेंगे silikosis एक लातिनी लफज है जो साइलेक्स से लिया गया है जिसके माने पत्थर की धूल है जहां जहां भी हम धूल से मतालग बात करेंगे इससे मुराद उस तरह के पेशों में निकलने वाला धूल, धुआ या फुजला है जैसे सिलीकोसिस में फटर तोडने वाले, शुरी चाखु तेस करने वाले ये तमाम अफराद सिलीकॉन, डायाकसाइड या सिलीका से मतासिर होते हैं ये सिलीका तनफुजी निजाम को मतासिर करता है और सिलीकोसिस के नतीजे में टीबी पैदा होने के वसी इमकानात पैदा हो जाते हैं वो अफराद जिनमें सिलीका फेपड़ों में जमा हो जाता है या सिलीका के जर्राइ जमा मेनमें टीबे पैदा होने की अमकानाद वसी हो जाते हां ऐसे जर्राइ जिनकी कमियत एक से पाँच माइकरो मेटर होती है ये हमारे लिए नुखसान का बास बंते हैं ये जाकर फिपड़ों में दाखिल हो जाते है या एरवे पैसेजेस में मुब्तिला होते हैं ब्रैंक्योल्स में जमा हो जाते हैं या अल्विलाई को मतासिर करते हैं बुनियादी तोर पर यही जरात हैं जो नुखसान का बास होते हैं एक और जरात हैं जिनकी कमियत 5-10 माइक्रो मीटर होती है लेकिन ये जर्रात अल्विलाई या ब्रैंक्योल्स में दाखिल होने की सलाहियत नहीं पाते चुछे ये इतने ज्यादा बड़े होते हैं कि जैसे ही ये पाइपलाइन में दाखिल होते हैं भीकोसीलियारी रिफलेक्स के जरिये तनफुसी निजाम में मौझूद म्यूकस और सीलिया इनको फौरी बाहर निकाल देते हैं जैसे वो फर्द जो है छीकेगा या खासेगा छीकना क्या है दरसल एक फ्रेंट लाइन मेकानिजम है जिसमें जिसम ऐसे अंडिजेरेबल पार्टिकल्स को रद कर देता है जो आगे चल कर जिसमें नुखसान का बाज बनते हैं तो हमारे लिए सबसे ज्यादा मसला वो जर्रात हैं जिनकी कमियत एक से पांच माइकरो मिटर होती है सिलिकोसिस को माइनर्स थीसिस या माइनर्स आस्थिमा ग्राइंडर्स डिसीज या पाटर राड भी कहा जाता है ये शिश पर या लंग्स पर धब्बे पैदा करते हैं और उपरी लोपस में सूजन का बाज बनते हैं इस मर्ज में मरीज को खांसी, सीने में तकलीफ और जिल्ड का नीला हो जाना इस तरह की शिकायते पैदा होती हैं साथ ही साथ इस मर्ज में बुखार भी आने लगता है जब ये मर्ज शिद्ध अख्तियार करता है तो ये लोग टैकीड डिस्निया या तेज सांस का चलना निखाहत और कमजोरी भी महसूस करते हैं और कभी कभी एक लॉंग टर्म में अगर ये सिलिकोसिस में मुब्तला हो जाएं तो आईसे अफराद को राइट वेंट्रिकुलर हर्ड डिसीज का शिकार हो जाते हैं जिसकी वजह से इनकी मौद भी वाखे हो सकती है आईए अब हम दूसरे मर्स की तरफ जाते हैं जिसे हम अस्बस्तासिस कहते हैं अस्बस्तास की कमपनियों में काम करने वाले मजदूर अस्बस्तासिस का शिकार होते हैं इस बीमारी में अस्बस्तास के रेशे जिनी हम अस्बस्तास फाइबर्स कहते हैं तनक्षु निजाम में दाखिल होकर लंग्स को मतासिर करते हैं अस्बस्तास Fibers में हम दो तरह के Fibers देखते हैं एक तो कर्ली Fibers और दूसरे Amphibos कर्ली Fibers या Serpentine Fibers ऐसे Fibers हैं जो आसनी से जिस्ट से बाहर निकाल दिये जाते हैं हमारे लिए सबसे बड़ा मसला एमफीबोल पाइजन्स का है एमफीबोल जो धागे हैं या फाइबर्स हैं ये अंदर दाखिल होकर नहीं निकलते बलके वहाँ पर इम्यून सिस्टम को मतासिर करते हैं और यहां जब जाके ये फाइबर्स एक नुढूल की शकल इख्तियार कर लेते हैं तो ये नुढूल को निकालने के लिए मेकरोफेजस अस पर आमस्धर करते हैं और मेकरोफेजस की नाकामी की वजह से ये fibers काफी लंबे आर्से तक जिसमें ही मौजूद रहते हैं और इसी वज़े से मरीज को सीने में दर्द, खासी, बुखार इस तरह के अलामतों से गुजरना पड़ता है और ये nodules, ivory white nodules की शकल में lungs के निचले हिस्सों में जमा हो जाते हैं लंबे अर्से तक इस plant में काम करने के नतीजे में इन लोगों में दो तरह के cancers को नोट किया गया है एक तो mesothelioma है और दूसरा bronchogenic carcinoma है ये दो तरह के cancers इस तरह के मरीजों में आम होते हैं mesothelioma एक ऐसा cancer है जिसमे mesothelial cells जो pleura की lining पर मौजूद होते हैं ये मतासिर होकर कारसिनोजनिक हो जाते हैं और ये cancerous होने के नतीजे में mesothelioma होता है अमूमन रेडियो थरापी, कीमो थरापी या सरजरी के जरिए इसका इलाज मुम्किन है लेकिन इसके लिए जरूरी है के सहीं वक्त पर मर्स की शिनाक्त हो जाए इसमें दूसरी तरह का जो cancer है वो ब्रांको जिनिक कारसिनोमा है अस्बस्तोसिस में आसनी से पहचान भी मुम्किन है ये लोग अपने थूक के जरिये से अस्बस्तास के fiber को बाहर निकालते हैं और ये जो fibers हैं दरसल नोड्यूल की शकल में होते हैं और नोड्यूल की formation के लिए amphibol जब macrophages से तामल में आते हैं या macrophages से interact करते हैं तो ये macrophages फेराटिन सीक्रीट करता है और ये फेरैटिन एक स्ट्रिप की शकल में ये निडूल्स को थाम लेते हैं इस मर्ज में मरीज को इस प्लांट से हटाना बहुत जरूरी है और साथ ही साथ आक्सिजन थिरापी देना बहुत जरूरी है उसके अलावा ऐसे अमराज में नीमोकोकस बीमारी और दूसरा एक इन्फेक्शन इन्फ्लूइंजा इन्फेक्शन भी उमूमन हो जाता है तो इसकी रोग थाम के लिए मरीज को वैक्सिनेट करना इंतहाई जरूरी है ताके सिकेंडरी इन्फेक्शन को रोग सकें आई अब हम एक दूसरे मर्ज की तरफ जाते हैं जिसे हम बिस्नौसिस कहते हैं बिस्नौसिस या इसको ब्राउन लंग्स भी कहा जाता है या इसको मंडे फिवर के नाम से भी जाना जाता है ये भी एक पेशावाराना फेपड़े का मर्ज है जिसमें वो अफराद मुपतला होते हैं जो काटन मिल में काम करते हैं या टेक्स्टाइल से वाबिस्ता है या थ्रेट की इंडस्ट्री से वाबिस्ता है या काटन फाइबर से वाबिस्ता है इस तरह के मिल्स में काम करने वा कानों में मुंत्खिल करें और अगर असराद ज्यादा हो उस सूरत में ये जरूरी हो जाता है कि इनको उस प्लांट से हटा दें कमरों में बैटकर रोई धुनकने वाले भी बिसनाइसिस का शिकार हो जाते हैं ये मर्ज ज्यादतर इन लोगों को मुतासर करता है जो यान या की तैयारी में इन्वाल्व होते हैं और इसकी रेशे इनकी सांसों की नालियों से गुजर कर फेपड़ों को मुतासिर करती है जिसकी वजह से इनी खासी दम चरना सांस लेने में तकलीफ और सीने में कंजेश्चन महसूस होता है आईए अब हम एक दूसरे बर्ज की तरव बात करते हैं जिसे हम बैगोसोसिस कहते हैं बैगोसोसिस दरसल ऐसा पेशावाराना बर्ज है जो उन लोगों को मुतासिर करता है जो केन डस्ट या शुगर केन डस्ट से वाबिस्ता है जैसे के गन्य का रस निकालने वाले या शगर की तयारी में मुबतला लोग या ऐसे लोग जो शुगर इंडस्ट्री में काम करते हैं ऐसे वरकर्स बैगोसोसिस का शिकार होते हैं दरसल गन्य से बचने वाला जो रदी है फूक है फुजला है इसको हम बैगासी कहते हैं और यह बेगासी मुक्तलिफ पेपर्स की तैयारी में, कार्ढडबोर्ड की तैयारी में, रयान की तैयारी में इस्तेमाल हता है बेगासौसिस फेपरों का मर्ज पैदा करता है ये मर्ज थर्मो-ैक्टरिनΟिनोमाईसिस सैकरी की वज़े से होता है जिसे मुतासर आफराद, खांसी, सीने की तकलीफ, बुखार और खुना मेसूप में मुपतला हो जाते हैं इस मर्से बचाओ के लिए गन्डे के बचे हुए मड़ी को या धूल को ट्रीट करना जरूरी होता है अगर हम 2% propaneo acid से इसको ट्रीट करते हैं तो उस सूरत में इसके असरात कम हो जाते हैं इलाज के लिए adrenal steroids इस्तेमाल कराई जाते हैं एक और मर्स को शामिल कर लेते हैं जिसे हम anthracosis कहते हैं anthroposis ऐसा मर्ज है जो कोईले की कानों में काम करते हैं जिनकी वाविस्त की कोईले से है तो इन में कार्बन पार्टिकल्स या कार्बन इनके लंग्स में दाखिल हो जाता है शार्ट डियोरेशन में अगर कार्बन से लंग्स मुतासिर हो तो कोई खास बीमारी नहीं पैदा करता लेकिन लॉंग टर्म में अगर ये मुतासिर हो जाते हैं तो उस सूरत में यहां इनके लंग्स में मुतासिर होने का इमकान खवी हो जाता है इस मर्स को अंथरोकोसिस कहते हैं इसको कोल माइनर्स डिसीज भी कहा जाता है और इसमें फैगोसाइट्स जो कोल के जर्रात हैं उनको निगल जाते हैं और नतीजे में डस्ट सेल्स या कार्बन सेल्स की शकल में जाहर होते हैं तो यह जो मुक्तलिफ-Lung diseases है जन्हें हम निमो कौनियासिस में शामिल किये हुए हैं यह सारे के सारे बुनियादी तूर पर लंग को मतासर करते हैं लंग कैपसिटी को मतासर करते हैं लंग वाल्यूम को मतासर करते हैं और इसके नतीजे में forced expiratory value में कमी हो जाती है इसका मतलब यह है कि लंग फंक्शनिंग मुतासिर है तो इस बात पर मुनासिर के कौन सा धूल मुतासिर किया है वो मर्स पैदा होता है तो आज की इस नशिस्त में हम जिन बातों का इहाता किये हैं वो हैं जहर क्या है occupational diseases से क्या मुराद है तो यह एक बुनियादी एहाता था जो मुक्तलिफ पेशावारना मुरास का किया गया जो B.A. B.S.E. साल अबल के निसाब से मुतालिख है आप occupational diseases से मुतालिख या toxicology से मुतालिख मुक्तलिफ किताबों का मुतालिख कर सकते हैं मजीद तफसिलात के लिए दिये गए पते पर रप्त पैदा कर सकते हैं आज की इस नशिस्त का यहीं पर इक्तिताम होता है अगली किसी तालीमी नशिस्त में आप से मुलाखात होगी तब तक के लिए इजादत दीजिए अगली किसी तालीमी नशिस्त में आप से मुलाखात है अगली अगला है झालीमी नशिस्त में आप से मुलाखा